विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन बी पंद्रह मार्च। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन डी चौबीस दिसंबर को। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में इनमें से कौन सा प्रावधान 2019 में जोड़ा गया है? ऑप्शन डी। इनमें से किस प्रधानमंत्री के कार्यालय के दौरान भारत में उपभोक्ता संरक्षण विधेयक उन्नीस सौ छियासी में पारित किया गया? Option B Rajiv Gandhi. इनमें से किस राष्ट्रपति के कार्यकाल के दौरान उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में लागू हुआ था? ऑप्शन सी ज्ञानी जैल सिंह। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत निम्नलिखित में से किस धारा में जिला उपभोक्ता फोरम के गठन का प्रावधान है? ऑप्शन बी धारा नौ। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के अंतर्गत गठित केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन होगा? ऑप्शन सी सरकार द्वारा नियुक्त चीफ कमिश्नर। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 को राजपत्र में कब प्रकाशित किया गया? ऑप्शन डी 9 अगस्त 2019 को। ई कॉमर्स संस्थाओं को अपने उपभोक्ता के शिकायत को किस समय तक सुनना अनिवार्य होगा? ऑप्शन डी अड़तालीस घंटे के अंदर। ई कॉमर्स संस्थाओं के द्वारा अपनी ग्राहकों को कौन कौन सी जानकारी देना आवश्यक है? ऑप्शन डी ये सभी। जिला उपभोक्ता फोरम के सदस्यों का कार्यकाल होता है। ऑप्शन ए पाँच वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक। जिला उपभोक्ता संरक्षण परिषद का अध्यक्ष होता है। Option C collector. नवीनतम उपभोक्ता संरक्षण नियम 2021 के अनुसार दो करोड़ रुपए से अधिक सेवा या माल से संबंधित शिकायत कहाँ दर्ज कराई जा सकती है? ऑप्शन सी राष्ट्रीय आयोग में। जिला आयोग के आदेश से कोई भी पक्ष संतुष्ट नहीं है तो वह आदेश की तारीख से दिनों के भीतर तथ्यों का कानून के आधार पर राज्य आयोग को ऐसे आदेश के खिलाफ अपील कर सकता है। इस प्रश्न का आंसर हमें कमेंट करके बताएं आप।